हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में काफ़ी क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। यानी आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि आपको कब breakout पे भरोसा नहीं करना है। और यहाँ पे जो आपको breakout देखने को मिलेगा वो आपका फेक या फिर false breakout नहीं होगा, वो आपका जेन्युइन breakout होगा। लेकिन उस जेन्युइन breakout पे भी हम भरोसा नहीं करेंगे, उसके बेसिस पे भी हम trading पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। अगर आप उसके बेसिस पे trading पोजीशंस इनिशिएट करते हो तो आप ट्रैप में फंस सकते हो। और ये कैसे हो सकता है कि हम जेन्युइन breakout के बावजूद भी हम ट्रैप में फंस सकते हैं, हमें नुकसान हो सकता है। तो यही कॉन्सेप्ट आपको सीखने की जरूरत है और ये सारा कॉन्सेप्ट जनरली आपको कोई नहीं बताता और यही सारा कॉन्सेप्ट आपको रियल लाइफ trading में काम आने वाला है। तो इसलिए हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को हम डिटेल से समझते हैं। यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और अगर आप चार्ट देखो तो ये आपका टेक महिंद्रा का 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे हम आसानी से intraday trading कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम टाइम फ्रेम की बात करें तो आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं, क्योंकि हर एक टाइम फ्रेम में हमें breakout देखने को मिलता है, चाहे वो 5 मिनट हो, 15 मिनट हो, 30 मिनट हो या फिर 1 आवर हो या फिर इवन 1 डे हो। हर एक टाइम फ्रेम में हमें breakout देखने को मिलता है। इसका इस्तेमाल हम किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। बस जो मैं आपको कंडीशंस बताने जा रहा हूँ वो कंडीशंस आपको फॉलो करते रहना है। तो चलिए यहाँ पे समझते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर से नीचे आ रहा है और यहाँ पे आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन रेगुलर बेसिस पे कर रहा है और प्राइस में हमें ड्रेस्टिकली डाउनफॉल मूव देखने को मिल रहा है। अब इसके बाद यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, एक हमें जबरदस्त breakout देखने को मिला है। लेकिन इस breakout के बेसिस पे अगर आप trading पोजीशंस इनिशिएट करते हो, ट्रेड करते हो, तो आप यहाँ पे ट्रैप में आसानी से फंस सकते हो और आपको यहाँ पे अल्टीमेटली लॉस हो सकता है। तो इसलिए हमें इस breakout के बाद हमें क्या करना, ट्रेड नहीं करना, यहाँ पे हमें trading अवॉइड करना। अब ये चीज़ हमें क्यों करना, यही चीज़ समझने की ज़रूरत है। उसके बाद यहाँ पे एक और एग्जांपल मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये भी देख सकते हैं 30 मिनट के टाइम फ्रेम में यहाँ पे भी हमें breakout देखने को मिला है। लेकिन इस breakout में भी हम एंट्री नहीं लेंगे, क्योंकि अगर आप इस breakout में एंट्री लेते हो तो आप आसानी से ट्रैप में फंस जाओगे। तो यहाँ पे हमें एंट्री क्यों नहीं लेना है और अगर हमें यहाँ पे एंट्री नहीं लेना है तो हमें एंट्री लेना कब है, ये भी आपको समझने की जरूरत है। और यही चीज़ मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा, जिससे आप काफ़ी हद तक प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी आसानी से इंक्रीज कर सकते हैं।
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें breakout तो मिला है और ये आपका रियल और जेन्यून breakout है, लेकिन इस breakout में अगर आप अर्ली फेज में एंट्री नहीं कर पाते हैं तो उसके बाद आपको एंट्री नहीं लेना। फॉर एग्जांपल अगर आप हायर लेवल पे एंट्री करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने इस पार्टिकुलर लेवल पे देखा breakout को और एंट्री किया, तो यहाँ पे जो आपका एसएल बनेगा, मिनिमम एसएल आप यहाँ पे रख सकते हैं या नहीं तो यहाँ पे रखेंगे, तो आपका एसएल जो होगा वो काफ़ी बिग हो जाएगा। यानी पहला जो निगेटिव चीज़ है यहाँ पे, जो रिस्क फैक्टर है वो काफ़ी हद तक यहाँ पे हमारा इंक्रीज हो जाएगा। तो इस चीज़ को भी देखते हुए यहाँ पे क्या करेंगे, हम trading अवॉइड करेंगे। जहाँ पे हमारा रिस्क इंक्रीज होगा वहाँ पे हम trading नहीं करेंगे। दूसरा, अब आपको एक और कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत है, इसको थोड़ा सा यहाँ पे हम क्लियर कर देते हैं। अब देखिए, जो भी लोग मार्केट में यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे या फिर यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लिए होंगे, उनको उम्मीद नहीं होगा कि मार्केट अगले तीन चार या फिर पाँच या फिर दस मिनट में काफ़ी हायर लेवल पे जाएगा। यानी मार्केट आपका बहुत जल्दी काफ़ी हायर लेवल पहुंच गया। मतलब अब ये सारे लोग देख रहे हैं कि भाई इतना जल्दी हमें प्रॉफिट मिल गया है तो मार्केट में ज़्यादा देर रहना सही नहीं है, तो वो क्या करेंगे, वो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके मार्केट से निकलने के बारे में सोचेंगे। एज ए रिजल्ट यहाँ पे थोड़ा बहुत हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है और उसके कारण से प्राइस आपका नीचे आता हुआ दिख सकता है। तो ये भी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम क्या करेंगे, अर्ली फेज में अगर हमने एंट्री किया तो किया, लेकिन इसके बाद हम एंट्री नहीं करेंगे। और दोबारा हम एंट्री के लिए वेट कहाँ पे करेंगे, ये जो बिग रेड कैंडल बना है इसके लोएस्ट पॉइंट के आसपास हम एंट्री के लिए वेट करेंगे। तो ओवरऑल यहाँ पे कंक्लूजन पे हम क्या पहुंचे कि breakout के बाद अगर आपका बिग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होता है तो वहां पे हमें क्या करना है, जो हमें एंट्री लेना है वो एंट्री हमें अवॉइड करने की ज़रूरत है। अब हमें एंट्री लेना कहाँ, ये जो बिग रेड कैंडल है इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है उसके आसपास हमें यहाँ पे फाइनली एंट्री लेना है, क्योंकि अल्टीमेटली उसके लोएस्ट प्राइस के करीब प्राइस आपको डेफिनेटली आता हुआ दिखेगा। लगभग यहाँ पे 90% चांसेस रहते हैं कि दोबारा इसके लोएस्ट प्राइस के करीब प्राइस आपका आएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देख लीजिए, अगर आप इस लेवल पे एंट्री लेते हैं तो आप थोड़ा सा लेट हो जाएंगे, लेकिन हम इस लेवल पे एंट्री नहीं लेंगे। हम क्या करेंगे, हम इस लेवल पे वेट करेंगे। अब देखिए प्राइस आपका अल्टीमेटली नीचे आया और इसके करीब आया, यानी हमें जिस लेवल पे एंट्री लेना चाहिए था दोबारा हमने वेट करके उसी लेवल पे एंट्री लिया। पहला बेनिफिट ये हो गया कि हमें यहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा और टारगेट प्राइस ये होगा। दूसरा, हमें जो स्टॉप लॉस रखना होगा इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट या फिर इसे थोड़ा सा नीचे रख सकते हैं, यानी हमारा जो एसएल होगा वो काफ़ी छोटा होगा और टारगेट जो होगा हमारा काफ़ी बिग होगा। देखिए एसएल हमारा मैक्सिमम इतना बड़ा हो सकता है और टारगेट काफ़ी बिग होगा, यानी यहाँ पे हमारा जो रिस्क होगा वो काफ़ी कम होगा और जो यहाँ पे हमें रिवॉर्ड मिलेगा वो काफ़ी हायर यहाँ पे हमें रिवॉर्ड मिलता हुआ दिखेगा। इस तरीके से रिस्क रिवॉर्ड भी हमारे फेवर में होगा। तो इसी के लिए यहाँ पे हम trading पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे जब भी आपका breakout के बाद बिग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। हमें इसके लोएस्ट पॉइंट करीब वेट करना है। उसके बाद देखिए दोबारा से भी इसके लोएस्ट पॉइंट के करीब प्राइस आया है।
अब जब भी प्राइस इसके लोएस्ट पॉइंट के करीब आएगा तो हमें क्या फाइंड करना है, एक हमें फाइंड करना है कि पॉजिटिव पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है कि नहीं हुआ, यानी बायर्स यहाँ पे स्ट्रांग दिखे हैं कि नहीं दिखे। इसी सिचुएशन में अगर आप देख लीजिए तो यहाँ पे long tail at the bottom बना, that means to जो सेलर्स हैं वो सबसे पहले हमें कमजोर दिखे। अब यहाँ पे हमें बायर्स का एंट्री चाहिए, बायर्स आया है और क्लोजिंग जो दिया है वो आपका हाई के आसपास ही क्लोजिंग दिया, that means to यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ दिख रहा है तो हम इस लेवल के आसपास एंट्री ले सकते हैं और उसके बाद ये लेवल हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा और टारगेट प्राइस हमारा ये होगा। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं एसएल हमारा काफ़ी छोटा सा और टारगेट काफ़ी बिग है। तो इस तरीके से आप अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को भी इंक्रीज कर सकते हैं और आप यहाँ पे आसानी से बिना रिस्क वाला ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। ऐसा मल्टीपल एग्जांपल है, हम ये 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें। दूसरा एग्जांपल हम देखते हैं 30 मिनट के टाइम फ्रेम में, ताकि आपको हर एक टाइम फ्रेम में ये कॉन्सेप्ट समझ में आसानी से आ जाए। और दूसरा एग्जांपल हम ले लें जस्ट डायल के 30 मिनट टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे देखिए आपका ये लो फॉर्म किया है, ये लो फॉर्म किया, दोनों लो को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, ये लो बनाया, फिर ये लो बनाया और इन दोनों लो को भी ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। यानी यहाँ पे हमें एक ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिल गया है। अब फाइनली यहाँ पे हमें breakout देखने को मिला है। तो अगर आप इस लेवल या इस लेवल पे एंट्री कर लेते हैं तो ठीक है, लेकिन जैसे ही ये आपका बिग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होता है इसके बाद आपको यहाँ पे एंट्री नहीं करना है बिग ग्रीन कैंडल के बाद। क्यों नहीं एंट्री करना? क्योंकि हमने आपको बताया वापस से प्राइस इसके लोएस्ट पॉइंट के करीब आएगा, फिर हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। अब देखिए प्राइस आपका ऑल द वे काफी ऊपर गया, अगर आप इस लेवल पे एंट्री लेते हो तो आपको एसएल यहाँ पे रखना होगा या नहीं तो इसके नीचे यहाँ पे रखना होगा, तो एसएल काफी बिग होगा, रिस्क काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। वहीं अगर हम इस लेवल के आसपास एंट्री लेते हैं, देखिए प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और यहाँ पे हम कोई पॉजिटिव पैटर्न खोजेंगे या फिर कोई पॉजिटिव चीज यहाँ पे हमें मिलना चाहिए जो कि स्ट्रेंथ हमें दिखाए बायर्स का। अब यहाँ पे देखिए ये आपका काफी हद तक पियर्सिंग कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन किया है और उसके बाद हम इसी लेवल के आसपास हम एंट्री लेंगे, यानी ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा और इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो हमारे लिए एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। फिर हम इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं जो कि आसानी से हिट कर देख सकते हैं टारगेट काफी बिग है और एसएल काफी छोटा सा, मतलब यहाँ पे भी रिस्क रिवॉर्ड काफी हद तक हमारे फेवर में ही मूव करता हुआ दिख रहा है। तो ऐसे ही आपको breakout के बाद जब भी आपको इस तरह का बिग ग्रीन कैंडल मिले आपको जल्दबाजी में एंट्री नहीं लेना, मार्केट के पीछे नहीं भागना। अगर आप मार्केट के पीछे भागते हो तो आपको नुकसान हो सकता है, इसलिए आपको लेवल्स पकड़ के बैठे रहना, वहीं पे मार्केट आएगा तभी हम एंट्री लेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको ये सारे कैंडलस्टिक पैटर्न, कैंडल्स के बारे में या फिर टेक्निकल एनालिसिस सीखना है तो उसके लिए हमने एक स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया, वो कोर्स आप विजिट करके देख सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वहाँ पे हमने Chart pattern, candlestick, technical analysis सबको इस तरीके से डिजाइन किया, इस तरीके से बनाया कि आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं, खुद से अपना trading डिसीजंस ले सकते हैं। और उसके अलावा हमने स्टॉक मार्केट का बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक का कोर्स भी बनाया। अगर आप मार्केट में बिगनर्स हैं तो आप वो कोर्स भी इनरोल कर सकते हैं। और उसके बाद आप चाहो तो स्टॉक मार्केट में अपना पार्ट टाइम कैरियर भी बना सकते हो। हमने उस लेवल का कोर्स बनाया और हमने कोर्स में सब कुछ में, चाहे ऑप्शंस हो, चार्ट पैटर्न हो, जीरो से लेके एडवांस लेवल तक बनाया ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो चलिए यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल पे आते हैं। अगला एग्जाम्पल अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए हमने ये जो एग्जाम्पल लिया है, यहाँ पे भी देख सकते हैं आपको वैसे ही प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आ रहा है, आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन करते हुए, और लोअर हाई हमें डाउन ट्रेंड का इंडिकेशन दे रहा है। इसके बाद लोअर हाई पैटर्न टूटा, यहाँ पे हमें breakout देखने को मिला है और breakout किससे दिया, breakout आपको मिला है बिग ग्रीन कैंडल के साथ। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इस लेवल, इस लेवल, इस लेवल पे हमें एंट्री नहीं लेना। हमें एंट्री कब लेना है, जब प्राइस आपका इसके करीब आता हुआ दिखे और वहां पे कोई पॉजिटिव पैटर्न दिखे तो वहां पे हम डेफिनेटली एंट्री ले सकते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा हमें टाइम लगा है, लेकिन यहाँ पे हमें फाइनली प्राइस आपका इस लेवल के आसपास आता हुआ दिखा। अब जब प्राइस इस लेवल करीब आया है तो यहाँ पे एक काम तो हुआ है कि जो सेलर्स हैं वो यहाँ पे कमजोर हुए हैं, लेकिन हमें एक और चीज़ क्या चाहिए, हमें यहाँ पे बायर्स स्ट्रांग चाहिए, बायर्स में हमें स्ट्रेंथ चाहिए, जो कि यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिला है। तो अगर हमें बायर्स में स्ट्रेंथ या फिर बायर्स स्ट्रांग नहीं होता है तो यहाँ पे हम trading अवॉइड करेंगे जो इस STRATEGY में कंडीशंस हैं। लेकिन अगर आप बाई चांस यहाँ पे trading ले भी लेते हैं तो आप क्या करेंगे, ये जो ग्रीन कैंडल बना इसी के बाद हम एंट्री लेंगे, क्योंकि रेड कैंडल पे एंट्री लेंगे नहीं। और ये जो लोएस्ट पॉइंट है यही हमारा एसएल होगा, और टारगेट प्राइस की बात करें तो ये हमारा टारगेट प्राइस रहता है। तो यहाँ पे प्राइस आपका नीचे है और एसएल भी जो हिट होगा काफी छोटा सा हमारा एसएल हिट होगा, यानी नेग्लिजिबल अमाउंट हमारा लॉस होगा, इतना लॉस होगा जिससे हमें ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चाहे आप छोटे ट्रेडर हो या फिर मीडियम साइज ट्रेडर हो या बिग ट्रेडर हो, ये जो नुकसान होगा उससे ज़्यादा आपको फर्क पड़ने वाला नहीं है। और यहाँ पे एक और चीज़ है कि अगर आप प्रीवियस एग्जाम्पल पे आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें जो breakout मिलता है या फिर हमें जो प्रॉफिट मिलता है वो बहुत जल्द प्रॉफिट मिलता है, यानी यहाँ पे हमें काफ़ी क्विक प्रॉफिट मिलता है, विद इन मिनट में हमें प्रॉफिट मिलता है, हमें आवरली वेट करने की जरूरत नहीं है। चाहे आप इसका कितना भी एग्जांपल देख लो, आपको बहुत जल्द प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, ज़्यादा आपको वेट करने की जरूरत नहीं है। तो मैंने आपको ये गलत वाला एग्जाम्पल भी इसलिए दिखाया क्योंकि अगर आपका ये ट्रेड गलत भी हो जाता है तो आपको लॉस बहुत कम होगा। अगर आप यहाँ पे तीन ट्रेड में से सिर्फ एक ट्रेड भी अगर आप प्रॉफिट निकाल लेते हैं, या फिर अगर आप पांच ट्रेड में से कोई एक ट्रेड भी प्रॉफिट निकाल लेते हैं, फिर भी आप अपने कैपिटल के 50% के प्रॉफिट में रहेंगे। इस तरीके से इस STRATEGY का एक्यूरेसी लेवल है। तो आप समझ सकते हैं ये कितना हद तक काम करने वाला है। इसलिए आप इस STRATEGY को आगे से इस्तेमाल कीजिए और जब भी आपको इस तरह का ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिलता है, आपको यहाँ पे ट्रैप में नहीं फंसना, आपको जो मैंने बताया उसके बेसिस पे एंट्री लेना है। सो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया। प्लीज़ वीडियो पसंद आया तो लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।